अगर आप लोग को इससे help मिलती है तो feedback जरूर दीजिएगा हम steel structure की पूरी drawing पढ़ाएंगे आप लोग को पहला chapter है Roof Truss Roof Truss में हमको सिर्फ एक Truss बनानी है Fink Roof Truss Fink Roof Truss इसमें उसके joints को देखना है, joint बनाने है Pernil और उसके roof seats बिछानी है इसका figure भी है, हमने ले क्या है यह देखिए आपकी Fink Truss है Fink Roof Truss है यह पूरी इसको tie भी मेलते हैं यह rafter है आपका और यहां से joints है member लगे हुए, strut और यहां पे देखिए, यह seat है full detail है इसमें यह पे Pernil देखिए, अलग से काटके दिखाए गया section तो इस type से आपको बनानी है इसको भी आप लोग बना सकते हैं अलग अलग ispan के लिए आप लोग को बनाने के लिए आएगा exam में तो इसको पूरा ध्यान से आप लोग देखिएगा बनाने कोशिस करेगा हम बनवाएंगे चैप्टर नमबर टू है column and column base drawing of splice of steel इसमें देखना है आप लोग को बनाना पड़ेगा यह और उसके बाद slab base gadgeted base और grillage base यह चार चीज़े इसमें हैं इस चैप्टर में तो पहले देखते हैं splices column में जो उर्धवाधर मेंबर होगा उसको जोड़ेने के लिए splices का यूच होता है तो यह देखे welded splices joint दिखाया गया है यहाँ पे rivet splices joint दिखाया गया column splices है यहाँ पे देखे इसका side view है यह front view है यहाँ पे front view है यह side view है इसको ध्यान से आप लोग देखे क्योंकि यही आप लोग को बनाना है प्रटेटिल में इस्टील में भी पढ़ाया जाएगा देखे इस slab bass है जब column को जिस चीज पे रखा जाता है उस slab bass होता है यह फिर जमीन पे लोग ट्रांसफर कर देगा smile को देदेगा इसका front view देखे इस type से दिखेगा और जो top view है इस type से दिखेगा तो यही एकजामे बनाने के लिए आप लोग को आता है उसके बाद है grillage foundation यह देखे उसका जो 3D figure वो मैंने दिखाया है यहाँ पे देखे इसका section दिखाया गया है front से और यह top से तो यह आप लोग को बनाना है full detail हम एज जे overview दे दे रहे हैं इतना ही है आप लोग के connection इसमें beam to beam connection देखना है और beam to column देखना है beam to column connection देखना है इसमें देखिए beam to beam जब जूडती है तो इस type से जूडती है 3D figure भी हम आप लोग को बना के दिखाएंगे और column और beam से ऐसे connection होता है तो इसका side view है और यह front view है इसी तरह यह भी front view है यह side view है चौथा chapter होगा आप रुका plate girder plate girder में हम पूरी detail के साथ stiffness दिखाएंगे flange angle, cover plate, web ठीक है यह सारी चीज़े दिखाएंगे हम तो यह देखिए है पुरा यह plate girder है यह plateों से मिला के आई section हम बनाते हैं क्योंकि हमारे industry में एक fixed dimension का ही eye section मिलता है इसलिए plate girder का यूज करना पड़ता है जब अधिक load आ रहा होता है तो यह full detail के साथ आप लोगको बनाना है इसका देखिए यह vertical section है यह देखिए front से लिया गया है और यह isometric view दिखाएंगे है तो उसी इसाफ से worker जो है वहाँ पर रिवेटिंग करते हैं वोल्टिंग करते हैं आखरी chapter आप लोगका होगा seed बनानी रहेगी cat पे software पे एक seed बनानी रहेगी आप लोगको one seed सिर्फ one seed ठीक है तो autocad पे वी work करना है आप लोगको इस तरह से आप लोगके पांच chapter है फिर से overview दिखा देता हूं मैं truss है truss बनानी है उसमें finc truss है दूसरा है आपका column and column base तो जिसमें सबसे पहले splice देखनी है column में जो member उनको जोडने के लिए column base देखना है मतलब slab base देखना है उसके बाद grillage foundation देखनी है ठीक है और gadget plate gadget plate में आपका इसी तरह रहेगा में उसमें gadget plate लग जाएगी gadget plate लग जाएगी तो gadget plate जब use होगी तो यहाँ पे gadget plate gadgeted base हो जाएगा वो ठीक है फिर देखिए यह beam to beam connection है column to column और beam connection है उसके बाद आप लोग का यह आप खोजागा plate girder इस type से फिर उसके बाद एक seat बाला नहीं है total आप लोग को इतना पढ़ना है ठीक है तो इस तरह से आपका steel structure drawing पुरा complete करेंगे हम support करिए share करिए वीडियो को subscribe करिए हम आगे इसको पूरे detail में पढ़ाएंगे